हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और यहाँ पर आपको दिख रहा है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन का एक लेटर यहाँ पे ये दिख रहा है आपको। केवी के बारे में हम बात कर रहे हैं, KVS केंद्रीय विद्यालय संगठन, जो स्कूल होते हैं केवी के, आपको पता ही है। और इनका ये लेटर है किससे रिलेटेड है, तो ये है balvatika से रिलेटेड, balvatika के टीचर्स के रिक्रूटमेंट से रिलेटेड। और उसके साथ साथ इसको लेकर हैं कि balvatika में कितने उम्र के बच्चों का एडमिशन होगा, ये सब दिया हुआ है इसमें। पूरा लेटर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगी, पूरी ऑथेंटिक न्यूज़ है, कब का लेटर है, क्या-क्या इसमें दिया हुआ है, सारी जानकारी दूंगी, वीडियो में बने रहिएगा। और कितने टीचर्स की ज़रूरत है ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए, ये अमेंडेड लेटर है, अमेंडेड माने संशोधित लेटर है। 29 जून को जो इन्होंने अपलोड किया था अपनी वेबसाइट पे उसका, और ये 4 जुलाई को फिर इन्होंने इसको दोबारा अपलोड किया है। इसके बारे में पूरा यहाँ पे लिखा है कि balvatika के जो इनका सेक्शन 1 सेक्शन जो चलेगा, एक सेक्शन चल रहा है balvatika 3 का के अंतर्गत, और बच्चा जो है वो 5 प्लस तक का हो लेकिन 6 साल का पूरा ना हुआ हो, ये भी है, क्योंकि 6 साल का बच्चा जो है कक्षा 1 में आ जाता है। और balvatika की आपको क्लास पता है कि क्लास 1 से 1 में आने से पहले की क्लासेज हैं ये, है ना, छोटे से बच्चों की वाटिका। वाटिका माने क्या होता है, बजी-, बगीचा। छोटे छोटे बच्चों को वहाँ सारे संस्कार दिए जाएँ, उन्हें थोड़ा बहुत पढ़ाया जाए, फिर वो उसके बाद कक्षा 1 में आए। और ये किसके तहत है, ये NEP2020 के तहत है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, ठीक है, नई शिक्षा नीति, ये आपने पढ़ रखी होगी। तो उसके लिए यहाँ पे ये सारा है और ये पूरा यहाँ पे दिया हुआ है कि बच्चों के एडमिशन के लिए किन किन को, किन किन बच्चों को ज़रूरत है, मतलब कौन किन, कौन कौन बच्चा एडमिशन ले सकता है। और यहाँ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो दिया है वो ये चीज़ है, 450 केंद्रीय विद्यालयों में ये balvatika का सेक्शन स्टार्ट हो रहा है। 450 केंद्रीय विद्यालयों में जब ये सेक्शन स्टार्ट हो रहा है तो आपको पता है कि 450 इन विद्यालयों में इन्हें टीचर्स की भी ज़रूरत है, तो टीचर्स के लिए ही ये रिक्रूटमेंट भी है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए पूरा एडमिशन को लेकर है। इसके बाद ही देखिए रिक्रूटमेंट आ गया यहाँ पे, engagement of teachers and care givers, जिसे हेल्पर भी कहेंगे, इनकी ज़रूरत है इन्हें, इसके लिए रिक्रूटमेंट है। तो यहाँ पर पूरा लिखा है कि 400 जो इनके पूरा यहाँ पे देखिए 450 यहाँ पे बताया इन्होंने, ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। ये चीज़ यहाँ पर कितने टीचर्स, कितने केवी में चलेगा, 450 केवीज़ में। इस चीज़ को दिमाग में रखिएगा, इसी से कैलकुलेशन पूरी हम करेंगे। तो यहाँ पे ये दे रहे हैं कि, अ, यहाँ पर balvatika का जो इनका balvatika 3 के नाम से जो इनका सेक्शन चलेगा उसके लिए ज़रूरत है। और टोटल ऑफ 2, ठीक है, 2 इन्हें क्या चाहिए, टीचर्स चाहिए, किसके लिए, balvatika टीचर के रूप में। और हर लिखा है हर एक केवी में, तो हर एक केवी में जब ये balvatika के 2 टीचर लेंगे तो आप समझ लीजिए 450, अ, जो इनके केवी स्कूल में ये सेक्शन चल रहा है, तो इन्हें कितनी वैकेंसी की ज़रूरत, कितने टीचर्स की ज़रूरत होगी, 900 टीचर्स की ज़रूरत होगी, याद रखिएगा इसको। और balvatika 3 से मतलब क्या है, ये एनसी भी चलाएंगे, इसमें केजी भी चलाएंगे, और मतलब ये एल के जी और इसके साथ साथ यू के जी भी चलाएंगे, यानी कि लोअर, अ, किंडरगार्टन और अपर किंडरगार्टन, ये ठीक है। और ये नर्सरी से रिलेटेड होता है, तो ये भी चलाएंगे। और इन्हें पूरे स्कूल में एक प्रत्येक केवी में 2 टीचर की ज़रूरत है, इस चीज़ को याद रखना। तो 900 तो टीचर की ज़रूरत है। इसके साथ इन्हें क्या है कि हेल्पर की जो ज़रूरत है वो इन्हें हर स्कूल में एक हेल्पर की भी ज़रूरत है। तो इसका मतलब हेल्पर की भी 450 वैकेंसी हो गई यहाँ पर, इस चीज़ को नोट करिएगा। और पूरा इन्होंने लिखा है किस रूल के अकॉर्डिंग, और ये जो जितनी भी वैकेंसी हैं ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे हैं इस समय टीचर्स की, लेकिन, लेकिन दोस्तों इन्हें आ, बाद में जो है परमानेंट कर दिया जाएगा डेफिनेटली। अभी ये ट्रायल पे हैं, इसलिए इस तरह का ये इन्होंने बात कही है। देखिए ये लिखा है, लिखा है कि one care giver shall be engaged by each of the KVs for Balvatika 3, यानी कि हर केवी में एक इन्हें चाहिए हेल्पर या केयर गिवर और 2 चाहिए टीचर, 3 लोगों की इन्हें ज़रूरत है, इस चीज़ को याद रखिएगा। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन बता देते हैं टीचर्स के लिए, balvatika के टीचर्स के लिए। तो एन सी टी ई के अकॉर्डिंग क्या है कि आपने 12th पास किया हो या इसके इक्विवेलेंट कुछ और पास किया हो, ठीक है, लेकिन इक्विवेलेंट हो किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड से किया हो, क्योंकि हम बोर्ड से ही करते हैं। ट्वेल्थ पास चाहे यूपी बोर्ड हो, चाहे एमपी बोर्ड हो, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो, आईसीएसई बोर्ड हो, 50% एटलीस्ट आपके मार्क्स होनी चाहिए। इसके साथ यहाँ पे एंड भी लगा है, इसके साथ आपका डिप्लोमा हो, एक तो एनटीटी का डिप्लोमा होता है, आपको पता है, है ना, एनटीटी का डिप्लोमा होता है, ये है एन टी, एन टी ई, पूरा ये लिखा हुआ देखिए, diploma in nursery teacher education जो एनटीटी से रिलेटेड है, प्री स्कूल एजुकेशन से related diploma, early childhood education programme जो डी ई सी एड होता है, of the duration of not less than 2 years of, और बी एड नर्सरी किया हो from N C T E recognise institution, यानी कि आपका जो भी यहाँ पे डिप्लोमा या वो जो कुछ भी है वो 2 साल वाला हो, 2 इयर्स वाला, ठीक है, 2 इयर्स से रिलेटेड हो, ऐसा ना हो कि आपने 6 महीने वाला कोई डिप्लोमा कर लिया, तो ये चीज़ यहाँ पर नहीं मानी जाएगी। इसीलिए यहाँ पे बी एड भी दिया है, बी एड 2 साल में होता है, तो लिखा नहीं है duration of not less than 2 years. तो आपके पास अगर ऐसा कोई डिप्लोमा है जो आपने 2 साल में किया है नर्सरी के बच्चों की केयर टेकिंग के लिए, तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ जो ये मैंने बताया केयर गिवर या हेल्पर की ज़रूरत है, तो उसके लिए जो है, अ, पूरा लिखा हुआ है कि क्वालिफिकेशन इसकी क्या है। तो इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, 10th पास हो या इसकी इक्विवेलेंट कोई आपके पास रिकॉग्निशन कोई आपके पास डिग्री वो होना चाहिए सर्टिफिकेट। इसके साथ साथ और आपकी जो लिखा है कि मिनिमम 18 इयर्स ऑफ एज, कम से कम आपकी 18 साल एज हो, उससे कम आपकी एज नहीं हो, ठीक है। Should have induction training in pre school education, और ये ट्रेनिंग वाला सिस्टम होना चाहिए। और फिर इस बस आप ये समझ लीजिए कि आप टेंथ पास हो, उसके बाद यहाँ पर ये लिखा है और, तो और का मतलब होता है या, तो अगर आप केवल टेंथ पास हैं तो ये आप इसको फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर तो इसके लिए ये चीज़ जो है आप समझ गए होंगे यहाँ पर कि हेल्पर के लिए केवल टेंथ पास और टीचर के लिए आपके पास एक डिप्लोमा हो नर्सरी से रिलेटेड, नर्सरी के बच्चों को पढ़ाने से रिलेटेड, और आप ट्वेल्थ पास हो। तो अगर ये दोनों चीज़ें हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन आपको ये बता दूं कि ये देखिए, ये यहाँ पर पूरा लिखा है सैलरी फॉर हेल्पर्स। ये सैलरी से तो आपको इतना अभी वो नहीं होना चाहिए क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, लेकिन सैलरी केवीज़ में कॉन्ट्रैक्ट बेस पे भी जो बच्चे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे कभी जॉब किए हैं तो केवीज़ में तो आपको सबको पता होगा कि बहुत अच्छी सैलरी ये लोग देते हैं, ठीक है, केवी में। तो इस चीज़ को याद रखिएगा और परमानेंट होने के आपके पूरे चांसेस हैं, इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। ये मत सोचिएगा कि हम कॉन्ट्रैक्ट बेस पे कौन जॉब करेगा, तो जिस पे एक्सपीरियंस होगा वो डेफिनेटली वहाँ पे परमानेंट हो जाएगा। और ये वैकेंसी कब तक आएंगी तो ये क्वेश्चन मार्क बच्चों के मन में है, तो इसका रिक्रूटमेंट बहुत जल्दी ही आ जाएगा, आप देखिएगा। क्योंकि ये देखिए ये जो बच्चे हैं इन बच्चों का एडमिशन आपको यहाँ पे मैं अभी दिखाती हूँ, पूरा डेट भी दे रखी है ये कि एडमिशन कब तक करना। ये देखिए एडमिशन की जो गाइडलाइन है वो तेईस चौबीस के लिए है और ये सेशन भी तेईस चौबीस का है, ठीक है। सेशन कौन सा है, तेईस चौबीस का है। तो जब तेईस चौबीस के सेशन के लिए इन बच्चों का एडमिशन हो रहा है, जब इनका एडमिशन हो रहा है तो टीचर्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, और जब टीचर्स की ज़रूरत पड़ेगी तो जल्द ही इसका नोटि रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आएगा। और जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको बता दूंगी कि नोटिफिकेशन आ चुका है, आप जाकर अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। बहुत अच्छी जॉब है, आप जाके इसको कोशिश कीजिएगा। और यहाँ पर देखिए अब दोस्तों मैं आपको दिखा देती हूँ कि कहाँ कहाँ पर जो है ये balvatika के जो है स्कूल खोले जा रहे हैं, balvatika के सेक्शन। आगरा में देखिए ये पूरा लिखा हुआ है, आगरा में खोले जा रहे हैं, कितने आगरा में कितनी जगहों पे खोले जा रहे हैं, अहमदाबाद में उन्नीस जगहों पे खोले जा रहे हैं, ठीक है। आगरा में यहाँ लिखा हुआ है इक्कीस जगहों पे खोले जा रहे हैं, ठीक है। और बेंगलोर में बीस जगह पे खोले जा रहे हैं। इसके बाद पूरा दिया है भोपाल में अठारह जगहों पे, फिर भुवनेश्वर में उन्नीस पे, चंडीगढ़ में उन्नीस जगहों पे, चेन्नई में बीस जगहों पे, देहरादून में इक्कीस जगहों पे, दिल्ली में सात जगहों पे और एर्नाकुलम में बीस जगहों पे खोले जा रहे हैं, गुरुग्राम में बीस जगहों पे खोले जा रहे हैं, गुवाहाटी में बीस जगहों पे, हैदराबाद में बीस, जबलपुर में इक्कीस जगह, जयपुर में तेईस जगहों पे, ये देखिए, और जम्मू कश्मीर में चौदह, कोलकाता में चौबीस जगहों पे, लखनऊ में सत्रह जगहों पे, देखिए यहाँ पर, और एयरफोर्स स्टेशन बरेली ये देखिए यहाँ भी है।
और एयरफोर्स स्टेशन मेमुआरा लखनऊ यहाँ भी है। ये सब उत्तर प्रदेश में सत्रह जगहों पे हैं। तो काफ़ी यहाँ पे मुंबई में, पटना में, रायपुर में भी अठारह जगहों पे, रांची में सत्रह जगहों पे, सिलचर में आठ जगहों पे, तिनसुकिया में चौदह जगहों पे, बनारस में आठ नौ जगहों पे। तो ये पूरा दिया हुआ है यहाँ पे। और ये देखिए पूरा नोटिफिकेशन एग्ज़ाम को लेकर भी बच्चों को दे रखा है कि बच्चों का जो एडमिशन होना है तो वो पाँच जुलाई से स्टार्ट हो गया है। ओपनिंग ऑफ रजिस्ट्रेशन जो है वो छः जुलाई से यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और लास्ट डेट जो है रजिस्ट्रेशन की अठारह सात है। अगर आप अपने बच्चे को balvatika में केवी में डालना चाहते हैं तो अठारह सात, अठारह जुलाई तक इसको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर दें। पूरा आपका सिलेक्शन हुआ है नहीं हुआ है, ये पूरी जो क्राइटेरिया है पूरा आपका जो है वो अट्ठाईस जुलाई तक हो जाएगा और उनतीस जुलाई से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। तो आप समझ जाइए रिक्रूटमेंट भी बहुत जल्दी आ जाएगा क्योंकि टीचर्स की आवश्यकता है। तो यहाँ पर ये सब आपको दिख रहा है। तो ये पूरा मैंने आपको बता दिया यहाँ पे। वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगी है, पूरी जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।